Hello dear student, how are you. आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं Jharkhand academy council jac board के द्वारा क्लास ट्वेल्थ के लिए 2024 का जो एग्जाम होने वाला है उसमें क्लास ट्वेल्थ में ईटीपी सब्जेक्ट जो है यानी कि एंटरप्रेन्योरशिप यानी कि उद्यमिता का जो सब्जेक्ट है उसके model paper को आज इस वीडियो में हम लोग सोल्व करेंगे। एक एक क्वेश्चन इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस model paper का बताऊंगा जो आपके 2024 के एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसको करना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि यहाँ से एग्जाम में जो है वो क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। ठीक है, अब सबसे पहले ये समझ लो, जैसे कि यहाँ देखो, यहाँ पे लिखा गया है सब्जेक्ट लिखा गया है उद्यमिता, क्लास लिखा गया है ट्वेल्थ, यहाँ पे लिख दिया गया है सेशन 2023 से 24 और यहाँ पे समय लिखा गया है। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आपको यहाँ ध्यान देना है, यहाँ ध्यान से देखना, आपको यहाँ पे मार्क्स कितना दिख रहा है भाई, 70। मार्क्स कितना दिख रहा है, 70। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये हुआ कि आप लोगों का ईटीपी का जो एग्जाम होगा वो 70 मार्क का एग्जाम होगा आपका और आपको 30 नंबर का प्रैक्टिकल मिलेगा। बताओ, सभी सब्जेक्ट में 20-20 नंबर का एग्जाम होगा, 20-20 नंबर का प्रैक्टिकल मिलेगा, लेकिन ईटीपी और कंप्यूटर साइंस में आप लोगों को 30-30 नंबर का जो है वो प्रैक्टिकल मिलेगा। तो जिन स्टूडेंट का ईटीपी है, जो ईटीपी को लेकर बहुत ज़्यादा डर रहे थे, बताओ भाई आप लोगों को तो 30 नंबर कॉलेज की तरफ से प्रैक्टिकल मिल जाएगा। ठीक है, तो क्या उतना ज़्यादा ईटीपी में घबराना है, हम जो जो पढ़ा रहे ईटीपी में हर एक चीज को आपको अच्छा से करके रखना है। अब थोड़ा सा आपको ये समझना है कि ये जो ईटीपी का जो आप लोगों को जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा 70 मार्क्स का, वो आखिरकार होगा किस तरीके से, आपको क्या क्या ईटीपी में एग्जाम में पूछेगा। तो सबसे पहले समझ लो, जो एमसीक्यू टाइप का जो क्वेश्चन पूछेगा ईटीपी में, वो आप लोगों को पूछेगा पच्चीस मार्क्स का, 25 मार्क्स का आपका एमसीक्यू क्वेश्चन पूछेगा। इसके बाद आपको जो है वो सब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछा जाएगा, कितना नंबर का, टोटल सब्जेक्टिव टाइप का 45 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, यानी कि आपका यहीं से जो है आपका 70 नंबर जो है वो बन जाएगा। अब थोड़ा और बता देते हैं, ये जो सब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन जो 45 नंबर का ये जो सब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन पूछेगा वो होगा किस तरीके से। सब्जेक्टिव टाइप का जो क्वेश्चन पूछेगा उसमें से आपका एक एक नंबर का क्वेश्चन होगा, यानी एक एक नंबर का आपका 7 क्वेश्चन होगा, यानी कि आपका यहाँ से 7 मार्क्स बनेगा। इसके बाद आपका तीन तीन नंबर का आपका 8 क्वेश्चन होगा, यानी तीन तीन नंबर का 8 क्वेश्चन, यानी कि 18 नंबर, एक मिनट रुको, तीन तीन नंबर का 8 क्वेश्चन नहीं, तीन तीन नंबर का 6 क्वेश्चन, तीन तीन नंबर का कितना क्वेश्चन, 6 क्वेश्चन, और साथ ही साथ आपका पांच पांच नंबर का 4 क्वेश्चन होगा, यानी कि हो गया आपका 20 नंबर। इसका मतलब है वेरी शॉर्ट टाइप का क्वेश्चन आपको 7 गो बनाना है, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आपको 6 गो बनाना है और लॉन्ग टाइप क्वेश्चन आपको 5 गो बनाना है। इस तरह से आपको 45 नंबर का सब्जेक्टिव लिखने वाला और बीस नंबर, पच्चीस नंबर का आपका ऑब्जेक्टिव यानी कि एमसीक्यू टाइप, एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन को पूछेगा। अगर आप एमसीक्यू में अच्छा स्कोर कर दोगे तो भाई आपको ईटीपी में जो है वो आराम से आराम से 70-80 नंबर आपका आ जाएगा। ठीक है, अब चलो हम लोग ईटीपी का जो है वो पढ़ना स्टार्ट करते हैं और एक एक क्वेश्चन को डिटेल्ड में अच्छा से समझाएंगे, अच्छे से समझना। आशा करता हूं कि आपको ईटीपी और सेम इसी पैटर्न में जो ईटीपी का है सेम यही पैटर्न में आपका कंप्यूटर साइंस का भी जो है वो एग्जाम पैटर्न रहने वाला है। ठीक है, चलो।
अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब आते हैं इसके क्वेश्चन आंसर में। एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन आंसर, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं हम। हम्म, देखो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ देखिए बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा अवसर का प्रकार है। Which of the following is a type of opportunity. हम आपको ये लेसन वन पढ़ाए थे और बताए थे अवसर जो होता है, अपॉर्चुनिटी जो होता है वो दो तरीके का होता है। एक वैसे अवसर होते हैं जो पर्यावरण में पहले से विद्यमान होते हैं और एक ऐसा अवसर होते हैं जिसको हम लोग खुद निर्मित करते हैं। यानी अपॉर्चुनिटी दो टाइप का होता है, एक ऐसा अपॉर्चुनिटी जो इन्वायरमेंट में पहले से एग्जिस्ट करता है और दूसरा ऐसा अपॉर्चुनिटी जिसको हम लोग खुद क्रिएट करते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ए और बी दोनों, क्योंकि ए पे बताया गया है पर्यावरण में विद्यमान अवसर यानी existing opportunity in the environment जो होता है, निर्मित अवसर यानी क्रिएटेड अपॉर्चुनिटी जो होता है। तो इसका राइट आंसर होगा हम लोगों का आपका सी नंबर। क्वेश्चन नंबर टू भी हम पढ़ाए थे, आर्थिक सहायता यानी सब्सिडरी इज, ये इस साल का एग्जाम में पूछा गया था। सब्सिडरी क्या होता है, तो पुनः भुगतान यानी कि रीपेमेंट को ही सब्सिडरी जो है वो बोला जाता है, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। थ्री नंबर पे देखिए क्या बोल रहा है, आर्थिक नीतियां निर्धारित करती है, economic policy determine is. Economic policy मतलब होता है कि कोई भी अगर एक एंटरप्रेन्योर, एक कंपनी, एक इंडस्ट्री चल रहा है तो वो अपने पैसे से रिलेटेड डिसीजन लेगा कि आखिरकार उसको पूंजी कहाँ कहाँ से मिलेगा, कैपिटल कहाँ कहाँ से मिलेगा, प्रोडक्शन किस तरीके से करेगा, उसके बाद वो कहाँ कहाँ चीज़ों को पैसा खर्च करेगा, एडवर्टाइजमेंट किस तरीके से करेगा। यानी पैसों से रिलेटेड चीज़ों के बारे में जब वो निर्णय लेगा तो ये बताएगा कि उसका जो व्यवसाय है वो कितना अच्छा है और व्यवसाय किस तरफ जा रहा है। यानी ये दोनों ही चीज़ आपको बताएगा, व्यवसाय की दिशा एवं मात्रा, direction and volume of business बताएगा कि भाई बिजनेस जो है वो कितना प्रॉफिट कमाने वाला है या लॉस कमाने वाला है या बिजनेस कितना स्ट्रोंग है, ये बताएगा। आगे आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर पे। क्वेश्चन नंबर फोर पे बोला गया है निम्न में से कौन सा घटक बाजार मूल्यांकन पर प्रभाव डालता है। Which of the following factor affecting market assessment. तो ये भी पढ़ाए हैं आप लोगों को। तो मार्केट असेसमेंट पे प्रभाव डालता है सूक्ष्म वातावरण यानी कि माइक्रो एनवायरनमेंट जो है वो मार्केट असेसमेंट पे प्रभाव डालता है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव पे बोल रहा है निम्न में से किसका उत्पाद या सेवा का चुनाव करते समय ध्यान रखना जरूरी है। Which of the following factor is to be considered while selecting a product और सर्विस। यानी अगर आप एक एंटरप्रेन्योर हैं, आप अगर एक उद्यमिता हैं और आप किसी उद्यमी को चलाते हैं, अब आपको अगर उसके लिए वस्तु तथा सेवा का चुनाव करना है, गुड्स एंड सर्विसेज को सिलेक्ट करना है जिसका आप प्रोडक्शन करना चाहते हो, तो किन चीजों को ध्यान में रखोगे। ऑप्शन ए प्रतियोगिता यानी कॉम्पिटिशन। हाँ भाई प्रतियोगिता का ध्यान में रखोगे क्योंकि जिस चीज का मार्केट में ज्यादा कंपटीशन है, जिस चीज का मार्केट में पहले से ही सेलर है, जिस चीज का पहले से ही आपको बेचने वाला है, आप उस सामान को थोड़ी बनाओगे, कंपटीशन को ध्यान में रखोगे। दूसरा लागत, उत्पादन लागत यानी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, बिल्कुल सही है। जिस चीज का प्रोडक्शन में कॉस्ट बहुत ज्यादा खर्चा होता है आप उसको नहीं बनाओगे, प्रोडक्शन को ध्यान, कॉस्ट को देख के प्रोडक्शन करोगे। तीसरा लाभ की संभावना, प्रॉफिट पॉसिबिलिटी, बिल्कुल सही है। ऐसे उत्पाद या ऐसे प्रोडक्ट जिसको बेच के बाजार में बहुत ज्यादा प्रॉफिट यानी लाभ कमाया जा सकता है, तब ऐसे चीजों का आप प्रोडक्शन जरूर करोगे, ठीक है। तो इन तीनों ही चीजों को जो है वो ध्यान में रखा जाएगा। तो इसका राइट आंसर होगा इनमें से सभी। देखो हर एक क्वेश्चन को बहुत ईजी वे में आप लोगों को समझा देंगे, क्योंकि भाई चीजों को रट्टा नहीं मारना है, हर एक चीज को समझना है, क्योंकि एग्जाम में आपको समझा वाला चीज याद रहेगा, रट्टा वाला थोड़ी। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं, बोल रहा है उपक्रम का चुनाव निर्भर करता है, selection of an enterprises depend on, यह भी इस साल का पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो अगर कोई भी उद्यमी अगर किसी बिजनेस को, किसी एंटरप्रेन्योर को सिलेक्ट करता है तो वो डिपेंड करता है साहसी की स्वयं की योग्यता, यानी self ability of an entrepreneur. जो आदमी, जो उद्यमिता किसी व्यवसाय का चुनाव कर रहा है उसके अंदर जितना टैलेंट होगा, जितना कैपेसिटी होगा, जितना कैपेबिलिटी होगा, वो इस हिसाब से उत्पाद या अपने व्यवसाय का चुनाव कर सकता है। अगर वो एक छोटा बिजनेस को चला सकता है तो वो छोटा बिजनेस को चुनेगा, अगर ये बड़ा बिजनेस को चला सकता है तो वो बड़ा बिजनेस को चुनेगा। कैसे बिजनेस को चुनना है ये उसकी योग्यता पे डिपेंड करता है, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर सेवन, देखो क्वेश्चन नंबर सेवन पे बोल रहा है एक सफल उद्यमी में आवश्यक ही निम्न गुण होने चाहिए। A successful entrepreneur must possess the quality of the following. तो उसके अंदर जो है ये सब क्वालिटी का होना जरूरी है। सबसे पहला नेतृत्व यानी लीडरशिप क्वालिटी होना चाहिए, नियंत्रण का यानी कि चीजों को कंट्रोल करना आना चाहिए, नववर्तन नव नव प्रवर्तन का यानी कि इनोवेशन आइडिया होना चाहिए ताकि समय के साथ साथ नए नए चीजों को वो आविष्कार या इंट्रोड्यूस कर सके। तो राइट आंसर होगा इनमें से डी। अब देखो ईटीपी में जो स्टूडेंट ईटीपी से बहुत ज्यादा डरते हैं, हम उन लोगों को पहले भी बताए हैं, अभी फिर आप लोगों को बता दे रहे हैं। एक तो भाई ईटीपी में आप लोगों को तीस नंबर का जो है वो प्रैक्टिकल कॉलेज से मिलेगा, पच्चीस नंबर का आपका ऑब्जेक्टिव होगा, तो तीस उधर और पच्चीस इधर पचपन नंबर हो गया, और बाकी बचता है पैंतालीस नंबर, जिसमें से आपको एक एक नंबर का क्वेश्चन पूछेगा, तीन तीन नंबर का क्वेश्चन पूछेगा और पांच पांच नंबर का। और इसमें से मैक्सिमम क्वेश्चन जो होगा, अगर आप अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडी और इकोनॉमिक्स अगर अच्छा से कर लिए हैं तो एक ईटीपी आपका डेफिनेटली आराम से हो जाएगा। बस आपको दस से पंद्रह क्वेश्चन ही है जो पूरे बुक में से नया नया पढ़ना पड़ेगा, नहीं तो इसके अलावा कुछ नहीं। बिजनेस स्टडी, अकाउंटेंसी और इकोनॉमिक्स अगर आपने कर रखा है तो भाई ईटीपी तो बहुत इजी तरीके से आप लोगों का निकल जाता है, ठीक है। देखो ये बोल रहा है कि नियोजन होता है, प्लानिंग इज, बताओ ये बिजनेस स्टडी का क्वेश्चन है कि नहीं है? बिल्कुल है। नियोजन होता है अल्पकाल के लिए भी, शॉर्ट टर्म के लिए भी, मध्यकाल के लिए भी, दीर्घकाल के लिए, short term, middle term, long term सभी के लिए होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर नाइन पे आते हैं। एक परियोजना होता है, ए प्रोजेक्ट इज, ये भी इस साल का पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो एक परियोजना के अंदर बहुत सारे गतिविधियों का समूह होता है, यानी एक जो प्रोजेक्ट बनाते हैं उसके अंदर हम लोग बहुत सारे कामों को डालते हैं, इसलिए एक परियोजना को बोला जाता है गतिविधियों का समूह, यानी क्लस्टर ऑफ एक्टिविटीज, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं, परियोजना के तैयार करने पर व्यय किया गया धन है, money spent on the preparation of project is. अगर आप एक प्रोजेक्ट बना रहे हो तो उस प्रोजेक्ट के लिए आप जो भी पैसा खर्च किए हो वो आपका एक इन्वेस्टमेंट कहलाएगा। क्यों? क्योंकि भाई प्रोजेक्ट में आप जो आज पैसा लगा रहे हो कल को उसी प्रोजेक्ट से आपको बेनिफिट होगा। तो प्रोजेक्ट के लिए आप जो पैसा खर्च करते हो वो इन्वेस्टमेंट यानी कि विनियोजन कहलाता है। विनियोजन मतलब अभी आप पैसा लगाए हैं, कुछ समय बाद आपको वहां से रिटर्न मिलेगा, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ पे, निम्न में से कौन सा संसाधनों का प्रकार एवं स्रोत है? Which of the following is a kind of sources and their source, resources and sources. तो भाई आपको याद रखना है जो रिसोर्सेस होता है यानी जो संसाधन होता है वो तीन टाइप का होता है, भौतिक संसाधन, तकनीकी संसाधन, मानवीय संसाधन। जो रिसोर्सेस होता है वो तीन तरीके का होता है, फिजिकल रिसोर्सेस, टेक्निकल रिसोर्सेस और ह्यूमन रिसोर्सेस। तो इसका राइट आंसर होगा इनमें से सभी, ठीक है। आगे बात समझ में, चलो अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। बोल रहा है संयुक्त पूंजी वाली कंपनी के लिए लाभांश देना है। For a joint stock company payment of dividend is ऐच्छिक यानी कि वॉलेंट्री होता है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। बोल रहा है कार्यशील पूंजी के निर्धारक है, determination of working capital is. अगर आप किसी भी बिजनेस के लिए वर्किंग कैपिटल देखते हो, वर्किंग कैपिटल मतलब होता है ऐसा कैपिटल जो बिजनेस के डे टू डे एक्सपेंसेस के लिए रखा जाता है, यानी बिजनेस में जो भी एक साल के अंदर जो जो बार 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 खर्चा होता है तो उन खर्चों का पेमेंट करने के लिए जो है वो वर्किंग कैपिटल को रखा जाता है। तो बोल रहा है कि वर्किंग कैपिटल का कैलकुलेशन आप क्या देख के करोगे? ऑप्शन ए संस्था का आकार, साइज ऑफ द एंटरप्राइज, बिल्कुल सही। अगर एक छोटा साइज का बिजनेस है तो वर्किंग कैपिटल कम लगेगा और एक बड़ा बिजनेस है तो वर्किंग कैपिटल ज्यादा लगेगा। ऑप्शन बी निर्माण प्रक्रिया की अवधि, पीरियड ऑफ मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, बिल्कुल आप किस तरीके से मैन्युफैक्चरिंग करते हो उसके बेस पे भी आपको वर्किंग कैपिटल रखना होगा। कच्चे माल की उपलब्धता, अवेलेबिलिटी ऑफ रॉ मटेरियल, बिल्कुल सही। अगर आपको ज्यादा रॉ मटेरियल खरीदना है तो वर्किंग कैपिटल ज्यादा रखना होगा और अगर कम रॉ मटेरियल खरीदना है तो वर्किंग कैपिटल कम रखना होगा। तो इन सभी चीजों से जो है वो वर्किंग कैपिटल तय होता है, all of this. Next question पे बोल रहा है चालू संपत्तियों में शामिल है करंट एसेट इंक्लूड। हम सबको पता है करंट एसेट बेसिकली ऐसा एसेट होता है जिसको एक साल के अंदर अंदर केस में बदल सकते हैं और जिसको बार बार जो है वो केस में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे केस हो गया, कैश इन हैंड हो गया, स्टॉक हो गया, डेटर हो गया, बिल रिसीवेबल हो गया, एकड़ इनकम हो गया, प्रीपेड एक्सपेंसेस हो गया, ये सब मेरे लिए कहलाता है आपका करंट एसेट। अब देखते हैं फर्नीचर बोल रहा है, फर्नीचर तो भाई फिक्स एसेट होता है। दूसरा पे बोल रहा है इन्वेस्टमेंट, ये भी फिक्स एसेट होता है। गुडविल, ये भी इनटैंजिबल फिक्स एसेट होता है। डेटर, हाँ ये डेटर जो है ये करंट एसेट होता है, यानी ये देनदार, ये डेटर जो है वो करंट एसेट होता है। ठीक है सर जी, डी इसका राइट आंसर। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे। बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा संचालन व्यय नहीं है, which of the following is not an operating expenses. तो ये जो प्रारंभिक व्यय है जिसको हम लोग अपलिखित व्यय बोलते हैं यानी प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस, ये जो है मेरे लिए ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस नहीं है। क्यों? क्योंकि preliminary expenses non operating expenses and losses होता है। जैसे Preliminary expenses, discount on issue of share, discount on issue of debenture, आपका गुडविल रिटर्न अप हो गया, प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स हो गया, डेप्रिसिएशन हो गया, ये सब चीज जो है मेरे लिए non operating expenses and losses होता है। Non operating expenses and losses का मतलब होता है बिजनेस से थोड़ा बाहर का खर्चा, ठीक है। और बाकी एडवर्टीजमेंट हो गया, वेजेज और रेंट, ये सब बिजनेस के अंदर होता है, तो ये सब ऑपरेटिंग है, लेकिन प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस जो है वो मेरे लिए नॉन ऑपरेटिंग होता है, ठीक है। आगे ये भी क्वेश्चन जो है 16 नंबर इस साल पूछा था क्वेश्चन में, अंशदान यानी कि कंट्रीब्यूशन is equal to, तो अंशदान का मतलब होता है बिक्री घटाओ परिवर्तनशील लागत, यानी जब हम लोग आपका सेल्स से माइनस कर देंगे वेरिएबल कॉस्ट को तो मेरे लिए कंट्रीब्यूशन निकल करके आ जाएगा। आया समझ में? चलो, उद्यमी में उद्यमी पूंजी में रहता है, joint venture contains, joint venture में यानी उद्यमी पूंजी में उच्च जोखिम होता है, हाई रिस्क होता है, क्योंकि इसमें पैसा डूबने का चांसेस जो है वो बहुत ही ज्यादा होता है, ठीक है। जरूरी नहीं है कि आप जो पैसा लगाए हैं उसमें से आपको रिटर्न ही मिल जाए। नेक्स्ट आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 पे। देखो प्रबंध कला है, management is an art of, ये भी देखो बिजनेस स्टडी का क्वेश्चन है। तो हम सबको पता है प्रबंध एक कला है, स्वयं काम करने एवं दूसरों से काम कराने, ठीक है। Both of doing himself work and taking work from others, ठीक है। चलो व्यवसाय के लिए विपणन है, ये भी बिजनेस स्टडी का क्वेश्चन है। फॉर बिजनेस मार्केटिंग is, अगर आपको बिजनेस अच्छा से चलाना है, देखो हमको पता है बिजनेस में क्या होगा, गुड्स एंड सर्विसेज यानी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन होगा। अब अगर वस्तुओं तथा सेवाओं का उत्पादन हो गया तो भाई बाजार में तो उसको बेचना पड़ेगा, यानी अगर बाजार ही नहीं रहेगा तो प्रोडक्शन और जो सर्विस गुड्स या सर्विस जो प्रोडक्ट हुआ है उसको कहां पे बेचेंगे, अगर मार्केटिंग ही नहीं रहेगा तो। तो इसलिए बोला जाता है कि एक बिजनेस के लिए मार्केटिंग का होना कंपलसरी है, यानी एक व्यवसाय के लिए विपणन का होना अनिवार्य होता है, ठीक है सर जी। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। देखो ये भी बिजनेस स्टडी का क्वेश्चन है, ब्रांड बतलाता है, ब्रांड इंडिकेट्स, तो ब्रांड चिन्ह यानी कि सिंबल भी हो सकता है, डिजाइन भी हो सकता है, नाम भी हो सकता है, इनमें से सभी। ये भी बिजनेस स्टडी का क्वेश्चन है, पढ़ाए हैं ये चीज। लाभांश है, डिविडेंड is, तो डिविडेंड हम अकाउंटेंसी में आप लोगों को अभी अभी इशू ऑफ शेयर में पढ़ाए थे कि डिविडेंड का मतलब होता है कि जब कंपनी शेयर मार्केट में इशू करता है और शेयर होल्डर जब उससे शेयर खरीदता है तो कंपनी उससे कैपिटल लेके बिजनेस में लगाता है, फिर जो कंपनी को प्रॉफिट होता है उस प्रॉफिट में से हिस्सा, उस प्रॉफिट, प्रॉफिट में से हिस्सा मिलता है जो बुद्धि कहलाता है डिविडेंड। यानी डिविडेंड मतलब होता है प्रॉफिट का हिस्सा, डिविडेंड मतलब प्रॉफिट का हिस्सा, यानी कि लाभ का नियोजन, यानी एप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट, ठीक है। चलो हो गया, आगे आते हैं, इसको थोड़ा सा हम लोग छोटा कर लेते हैं, देखो थोड़ा एडजस्ट कर लेना। हाँ, क्वेश्चन पे बोल रहा है समामेलन का अर्थ है मर्जर मींस, मर्जर का मतलब क्या होता है? देखो हम अभी आप लोगों को बता रहे हैं मर्जर का मतलब क्या होता है, अच्छा से समझना। देखो मर्जर का मतलब होता है जब दो या दो से अधिक कंपनी मिल करके एक नए कंपनी का निर्माण करती है, या जब दो या दो से अधिक बिजनेस को मिला के एक नया बिजनेस बनाए, जब दो या दो से अधिक बिजनेस को मिला के एक नया बिजनेस बनाए, या जब दो या दो से अधिक कंपनी को मिला के एक नया कंपनी बनाया जाता है, तो वो कहलाता है मर्जर, यानी कि समामेलन। ठीक है, आया समझ में? तो इसका राइट आंसर होगा हम लोगों का ऑप्शन नंबर बी। इसका राइट आंसर क्या होगा भाई? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, दो या अधिक व्यवसायों का मिश्रण, कॉम्बिनेशन ऑफ टू और मोर बिजनेसेस। ठीक है सर जी, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आते हैं 23 पे। बोल रहा है उद्यमी का दायित्व है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एंटरप्रेन्योर्स आर, तो उद्यमी का दायित्व सबके प्रति होता है। एक उद्यमी को समाज के प्रति भी काम करना पड़ता है, सरकार के प्रति भी और पर्यावरण के प्रति भी, toward society, toward government, toward environment, सबके प्रति उसको काम करना पड़ता है। ठीक है, आगे नेक्स्ट बोल रहा है क्वेश्चन पे, परियोजना तैयार की जाती है, प्रोजेक्ट इज प्रिपेयर्ड बाय, तो प्रोजेक्ट जो है वो सभी के द्वारा तैयार किया जाता है, प्रमोटर्स के द्वारा भी, मैनेजर्स के द्वारा भी, एंटरप्रेन्योर्स के द्वारा भी, प्रवर्तक के द्वारा, प्रबंधकों द्वारा, उद्यमी के द्वारा, सभी के द्वारा जो है वो प्रोजेक्ट तैयार किया जाता है। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन, परियोजना प्रतिवेदन सारांश है, project report is a summary of, तो एक प्रोजेक्ट के अंदर जो है ये सब चीज आता है, तथ्य भी आता है, सूचना भी आता है, विश्लेषण भी करना पड़ता है, फैक्ट्स, इंफॉर्मेशन, एनालिसिस, ये सब चीज आता है। इसके बाद नीचे जो आपको क्वेश्चन मिलेगा 26 से, ये सब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन है। सब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस को हम नेक्स्ट वीडियो में लेके आएंगे, जिसमें हिंदी वालों के लिए एक सेपरेट वीडियो में बताएंगे और इंग्लिश वालों के लिए एक सेपरेट वीडियो में बताएंगे, ताकि हिंदी वालों को हिंदी में समझा सके और इंग्लिश वालों को हम इंग्लिश में समझा सके। ठीक है, आई होप जितना भी आप लोगों को हम क्वेश्चन समझाएं और ईटीपी का जो भी हम तरीका आप लोगों को बताएं, जो भी हम आपका पैटर्न बताएं, आई होप वो सब चीज आप लोगों को जरूर याद हो गया होगा। ठीक है, वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। मुझे बहुत ज्यादा खराब लगता है आप लोगों के लिए इतना मेहनत करता हूं, व्यूज बहुत होता है, लेकिन आप लोग ना तो कमेंट करते हो ना तो लाइक करते हो। हमको समझ में नहीं आता है कि आप लोग ऐसा क्यों करते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक करो ना, कमेंट करके बताया करो। अगर पसंद नहीं आता है तो भी वीडियो के कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके हमको बताया करो। ठीक है, चलो बाय, टेक केयर।